हेलो नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, क्या आप एक अच्छा सा प्रिंटर खरीदने की सोच रहे हैं जिसके अंदर आपको पर पेज की कॉस्ट सबसे कम पड़े और उसकी Running कॉस्ट भी आपको सबसे कम पड़े, प्रिंट आपको उसमें सबसे बेहतरीन मिले? तो दोस्तों ऐसे में आपको एक Ink tank Printer खरीदना चाहिए, क्योंकि दोस्तों Ink tank Printer जो होते हैं उनके अंदर आपको मिलती हैं ink टैंक्स, जिनको आप रिफिल कर सकते हैं, तो हर बार आपको कार्ट्रिज चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती। और दोस्तों Ink tank Printer में आपको जो पर पेज प्रिंट का कॉस्ट पड़ता है वो बहुत ही ज़्यादा कम पड़ता है। आपको Ink tank Printer में पर पेज कॉस्ट 10 पैसे से भी कम पड़ती है। वहीं अगर आप कंपेयर करें इंक जेट प्रिंटर से तो उसमें आपको एक पेज की कॉस्ट 6 से 7 रुपए पड़ती है। तो दोस्तों डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए दोस्तों आपको एक Ink tank Printer खरीदना चाहिए। अब ऐसे में दोस्तों अगर आप कंफ्यूज है कि कौन सा Ink tank Printer खरीदें तो आप एक बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं India में मिलने वाले पांच best ink tank printers के बारे में, उनके फीचर्स के बारे में और उनकी प्राइस के बारे में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सभी तरह के Ink tank Printer दिखाने वाला हूं, single function, multi function, WiFi के साथ आने वाले और विदाउट वाईफाई ऑप्शन के साथ आने वाले। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और अगर दोस्तों आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए प्रिंटर के बारे में कि कितने टाइप के प्रिंटर होते हैं, प्रिंटर खरीदने से पहले आपको क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए, हर चीज़ बारीकी से जानना है तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में आपको मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप डिटेल में जान सकते हैं कि प्रिंटर खरीदने से पहले क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं top five best ink tank printer in India. दोस्तों नंबर पाँच पे है एचपी का 115 मॉडल का Ink tank Printer. ये एक सिंगल फंक्शन प्रिंटर है, तो आप इसमें प्रिंट ही कर पाएंगे। इसमें आपको स्कैन का या फोटोकॉपी का फीचर नहीं मिलता। इसके अंदर आपको यूएसबी कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, कोई भी वाईफाई का या Wireless ऑप्शन आपको इसमें नहीं मिलता कनेक्टिविटी के लिए। इसमें आपको कॉस्ट पर प्रिंट पड़ता है 10 पैसे ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और 20 पैसे कलर प्रिंट के लिए। दोस्तों इसकी जो स्पीड है वो है 19 page per minute black and white print के लिए और 15 पेज पर मिनट कलर प्रिंट के लिए। दोस्तों इसका जो पेज यील्ड है वो है 6000 ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और 8000 कलर प्रिंट के लिए। दोस्तों पेज यील्ड का मतलब होता है कि एक फुल टैंक में प्रिंटर कितने पेजेस प्रिंट करता है। इसके अंदर आपको easy to fill ink tank देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों इसमें जो Ink टैंक है उनको आप काफी इजीली रिफिल कर पाएंगे, इनकी जो बॉटल आती है ink की उससे, और ये स्पिल प्रूफ है, तो जब भी आप इसमें ink भरेंगे तो वो फैलेगी नहीं। इसके ऊपर आपको एक साल की कंप्लीट वारंटी मिलती है। और अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड नौ हजार रुपए के आसपास। दोस्तों ये जो प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ या फिर आगे आने वाले प्रिंटर के बताने वाला हूँ, ये सभी वीडियो बनाते समय के प्राइस हैं। हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो इनकी जो प्राइस है वो कम या ज़्यादा हो गई हो या फिर इन पे कोई ऑफर्स वगैरह चल गए हों। तो ऐसे में दोस्तों जितने भी प्रिंटर मैं आपको दिखाने वाला हूँ सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, तो वहां पे जाके आप इनकी करंट प्राइस और ऑफर्स को चेक कर सकते हैं।
दोस्तों नंबर चार पे है कैनन का जी थर्टी ट्वेंटी मॉडल का Ink tank Printer. ये दोस्तों एक मल्टी फ़ंक्शन प्रिंटर है, तो आपको इसमें प्रिंट, कॉपी और स्कैन का फीचर देखने को मिल जाता है और इसमें आपको यूएसबी और वाईफाई की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। इसमें आपको कॉस्ट पर प्रिंट पड़ता है बारह पैसे ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और पैंतीस पैसे कलर प्रिंट के लिए। इसकी जो Print Speed है वो है तेरह page per minute black and white print के लिए और आठ page per minute colour page के लिए। दोस्तों इसका पेज यील्ड है 7600 ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और 7700 कलर प्रिंट के लिए। इसके अंदर आपको एक 5.08 सेंटीमीटर की मोनो एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एक काफी अच्छा फीचर है। और इसके अंदर आपको मिलता है बॉर्डरलेस प्रिंट का फीचर। दोस्तों बॉर्डरलेस प्रिंट क्या होता है ये आपको मैं बता दूं कि आपकी स्क्रीन पे जो फोटो आ रही होगी इससे आप अंदाजा लगा लेंगे बॉर्डरलेस प्रिंट क्या होता है। इसके ऊपर आपको मिलती है एक साल की कंप्लीट वारंटी। और अगर बात करूं इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड पंद्रह हजार पाँच सौ रुपए के आसपास। दोस्तों इस प्रिंटर का एक दूसरा मॉडल भी आता है जिसके अंदर आपको वाईफाई की कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती और वो आपको लगभग हजार दो हजार रुपये सस्ता पड़ता है। तो अगर आप वो भी खरीदना चाहें तो उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। दोस्तों नंबर तीन पे है एचपी का 416 मॉडल का Ink tank Printer. ये दोस्तों एक मल्टी फ़ंक्शन प्रिंटर है, तो इसमें आपको प्रिंट, कॉपी, स्कैन के फीचर देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको यूएसबी, ब्लूटूथ और वाईफाई की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। इसमें आपको कॉस्ट पर प्रिंट पड़ता है दस पैसे ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और बीस पैसे कलर प्रिंट के लिए। इसकी जो Print Speed है वो है 19 page per minute black and white print के लिए और 15 page per minute colour print के लिए। दोस्तों इसका पेज यील्ड है 7500 pages black and white print के लिए और 8000 पेजेस कलर प्रिंट के लिए। इसके अंदर भी आपको बॉर्डरलेस प्रिंट का फीचर देखने को मिल जाता है और इसके ऊपर आपको एचपी देता है एक साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड फोर्टीन थाउजेंड रुपीज के आसपास। दोस्तों इसके अंदर भी आपको एक बिना वाईफाई के ऑप्शन वाला सेम प्रिंटर देखने को मिल जाता है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो कि इससे थोड़ा सस्ता पड़ता है। दोस्तों नंबर दो पे है एप्सन का L three two five zero model का Ink tank Printer. ये दोस्तों एक मल्टी फ़ंक्शन प्रिंटर है, तो इसमें आपको प्रिंट, स्कैन, कॉपी का फीचर देखने को मिल जाता है और इसके अंदर आपको यूएसबी और वाईफाई की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। दोस्तों इसके अंदर आपको कॉस्ट पर प्रिंट पड़ता है सात पैसे ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और अठारह पैसे कलर प्रिंट के लिए, जो कि काफी कम है अगर आप कंपेयर करें बाकी प्रिंटर से। इसके अंदर आपको Print Speed देखने को मिल जाती है 33 page per minute black and white print के लिए और 15 page per minute colour print के लिए। इसमें आपको पेज यील्ड देखने को मिलती है 4500 ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और 7500 कलर प्रिंट के लिए। इसके अंदर आपको बॉर्डरलेस प्रिंट का फीचर देखने को मिल जाता है और दोस्तों इसके ऊपर आपको मिलती है एक साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसकी प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड सोलह हजार पाँच सौ रुपए के आसपास।
दोस्तों नंबर एक पे है ब्रदर का ink tank printer. Model number आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये दोस्तों मल्टी फ़ंक्शन प्रिंटर है, तो आपको इसमें प्रिंट कॉपी स्कैन का फीचर देखने को मिल जाता है और इसके अंदर आपको कनेक्टिविटी के लिए यूएसबी और वाईफाई के फीचर देखने को मिलते हैं। दोस्तों इसके अंदर आपको कॉस्ट पर प्रिंट पड़ता है आठ पैसे ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और तीस पैसे कलर प्रिंट के लिए। दोस्तों इसकी Print Speed है twenty page per minute black and white print के लिए और eleven page per minute colour print के लिए। इसका पेज यील्ड है 7500 ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट के लिए और 5000 कलर प्रिंट के लिए। इसके अंदर आपको बॉर्डरलेस प्रिंट का फीचर देखने को मिल जाता है और दोस्तों इसके अंदर आपको मिलता है two in one ID card copy का फीचर, जिसके अंदर दोस्तों क्या होता है कि आपका जो आईडी कार्ड होता है उसको ये एक पेज पे दोनों साइड से स्कैन करके प्रिंट कर देता है उसी सेम साइज में जो साइज आपका ओरिजिनल आईडी कार्ड का होता है। इसके ऊपर आपको ब्रदर देता है एक साल की वारंटी। और अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड पंद्रह हज़ार छह सौ रुपये के आसपास। दोस्तों इसके अंदर भी आपको एक नॉन वाईफाई या फिर बिना वाईफाई का मॉडल देखने को मिल जाता है जो कि इससे थोड़ा सस्ता पड़ता है। तो अगर आप वो खरीदना चाहें तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो भी जितने भी प्रिंटर्स मैंने आपको दिखाए हैं सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, तो वहां पे जाके आप इनकी प्राइसेज और ऑफर्स को चेक कर सकते हैं और खरीदना चाहें तो खरीद भी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।